चोछ नमश्कार दोस्तों पात्ता सभी पर वीडिो में तो आज इस वीडियो में paday ओः ने किरचॉफ के बारे में ठीक है तो किरचॉफ जो रूझ है इसमें हमारे पास तरह के एक कर्शाफ रूल है फिर्स्ट है जो हमारा कर्शाफ करंट रूल सेगेंड जो हमारे पास हो ऑपशेज्व वोल्टिज रूल भी थिएख है अब बात कर लिते हैं हम करंट रूल के बाथ है इसको जो है हम जंक्शन रूल भी बोलते हैं ठीक है अब यह जो है कौन से प्रिंसिपल पर काम करता है यह काम करता है बेस्ट अन लॉफ अफ गंजर्वेशन अफ चार्च ठीक है तो अकावडिंग टू प्रिंसिपल आफ कॉंटिनिटी जितना चार्ज ठीक है आएगा किसी एक पॉइंट पर उतना ही चार्ज उस पॉइंट से होता हुआ बाहर चला जाएगा जैसे कि यह वाला पॉइंट है यहां पर यह चार्ज जा रहा है आई बन यहां पर कुछ इस तरह से ठीक है और यह सभी चार्ज जा रहे हैं और यह आ रहे हैं और इस यह आ रहा है यह भी जा रहे हैं और यह भी जा रहा है आई वन आई टू आई थ्री आई फॉर आई फाई तो I1 जो चार्ज है ठीक है I1 चार्ज और I2 चार्ज I1 और I5 I1 प्लस I5 जो की बड़ाबर होगी इसके I2, I3, I4 के I2, I3 और I4 जितना करंट आ रहा है ठीक है जितना करंट आ रहा है जितना करंट आ रहा है उतना ही करंट जो है बहार चाह रहा है तो यही है हमारे पास जो की बताता है हमको law of conservation of charge के बारे लिए कि जितना charge आएगा उतना ही charge बहार जाएगा ठीक है तो according to this law हम क्या बोलेंगे इसी के हिसाब से summation of total current is equal to zero यह चीज हम जो है इसमें इसमें लिखेंगे ठीक है दोस्तों अब यहां पर बात कर लेते हैं हम junction की junction क्या चीज़ है junction हमारे पास एक point है जहां पर तीन या फिर तीन से ज्यादा ब्रांचे हैं वो आपस में मीट करती है तो जंक्शन क्या है junction is a point in a circuit there three और more than three branch और meet जहां पर तीन या फिर तीन से ज्यादा ब्रांचे हैं वो आपस में मीट करती हैं उसको हम क्या बोलेगे जंक्शन जैसे के महां लीज़े यह कोई circuit है यहां पर यह एक ब्रांच है दूसरी ब्रांच है हमारे पास यहां पर ठीक है दूस्तों फिर एक और ब्रांच है हमारे पास यहां पर यहां ब्रांच यह हो गई दूसरी ब्रांच यह तीसरी ब्रांच यह अब यह यह वाली इस पईंट पर आकर मिल रही है तो यह एक junction हो गया और यहां पर आकर मिल रही तो यह दूसरा जंक्षन हो गया हमाल लेते हैं पहला जंक्षन यह है और दूसरा जंक्षन यह है तो हमारे पास क्या है यह हमारे पास जो है क्या बन जाएंगे जंक्षन बन जाएंगे जहां पर ब्रांच आपस में मेट करते हैं अब बात कर लेते भी ठीक है जंक्षन हो गया तो फिर ब्रा कि एक जंग्शन से चलकर दूसरे जंग्शन पर जब हम जा रहे हैं तो किसी पात खेत्रू ही तो जा रहे हैं ठीक है अब वह पात हम कोई सा भी ले सकते हैं कि तो पाथ कि फ्रॉं कि फर्स्ट जंग्शन कि तो नेक्स्ट जंग्शन हमारे पास क्या है यह हमको ब्रांच के बारे में जो है बताएगा अब ब्रांच में आपको एक चीज धान में रखनी है को चीज है यह माली जी यह कोई ब्रांच है कुछ इस तरह से यहां पर कि एक यहे है एक यह एक कि अब माली जी अन्यशन कर ब्रांच में करंट जा रहा है है favors अगर इस ब्रांच में करं टा रहा है और यह ब्रांच हो रही है यहां से और एंड हो रही है यहां परचा कर तो जो आइवन करंट होगा यह आइवन करंट जो है पूरी पूरी ब्रांच में सेम रहेगा यह चीज़ आपको इसमें ध्यान में रखनी है इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक का जो यह बात है यह हमारे पास ब्र सब्सक्राइखे पर 1 में जो करंध़ तरह किया रहे हैं सेम्म्रेग जो है चेंज में नहीं होगी विसह आपको बता दिया है कि है पर स्कष्ट किया है कि अब इसमें एक सर्कीट बनाते हैं और उसमें थोड़ा इसको और समझते हैं अगर झाल झाल यहां से करंट आ रहा है आईटू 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 यहां से करंट आ रहा है चाहिए लए कि इंड़ेयों जो भलावर होगा आईवन करन्ण कि कि यहां से लेकर हैं स्टो यह पर तो यहां पर जो करंड यह वह यह आ रहा है कि अब यह वालाएडू है कि यह वाला हो गया अगे व्रण वाय'm प्रॉपक्त जा रहा है «वर जा रहा है चैनल स्टु जा रहा है तो अवं यहां से आ रहा Be यहां से मिल प्र इस तरव जा रहा है तो यह हम कुछ इस तरह से अपलाई करेंगे करच्छोफ को सेगंड है नियूंकि हम जो है वोल्टेज रूल या फिर जो है लू रूल भी बोलते हैं कि उसको आपलाइज करने से पहले हम यह करना होता है तब ही हम उश्कों आगे सॉल्व करने हैं में तो इसको हटा रहे नहीं20 पर बनाना पड़े हैं हम किर्चॉफ वाल्टेज रूल अब यह रूल किस पर काम करता है यह रूल काम गड़ता है law of conservation of energy कि जितनी भी हम जो है प्रटेंशल एनरजी देंगे वाल्टेज देंगे तो वह वाल्टेज है जो वो उस circuit के जो element है वो उस voltage को consume करेंगे मतलब कि जितनी energy circuit के अंदर जो source है वो source जितनी energy देगा उस energy को जो consume करेंगे यह circuit के element जो है उसको consume करेंगे तो यह वाला जो प्रिंसिपल है यह वाला बेस्ट होता है कि बेस्ट ऑन कि लो ओफ कंजर्वेशन कि आफ एनर्जी कि इसको हम जो है कि लूप रूल भी जो है बोलते हैं इसमें हम लूप को लेकर जो है solve करते हैं जो circuit बना हुआ होता है उसमें जो अलग अलग लूप होते हैं उन लूप को लेते हैं ठीक है उनको solve करते हैं फिर उससे जो है voltage निकालते हैं पहले current निकाल लेते हैं मतलब कि current वाला रूल अप्लाई कर लेदेंहें इसको है अप्लाई करते हैं हर तो इसमें मैंने एक सीज़या रॉव नकी बार लादा की एलिमेंट की एलिमेंक जो है है इनर्जी मोर्ัों को यूज़ करते तो आफिन यह के शेस्ट इंदी कर लिए शोज पोटेंशल डिफ्रेंस जो पोटेंशल डिफ्रेंस को शौ करते हैं यह दर्शाते हैं वह हमारे पास को होते हैं अब इन के बारे में और ठोड़ा जाम तहां आप जो चीजह हैं यह चीज में आपको ताह रहूं रूल है लूप के अंदर एपलाइ करने में बहुत आसानी हो जाएगी है यह माल दीजे कोई यहां पर रिजिस्टेंस है यह वाला पॉइंट है ए यह वाला पॉइंट है अब करण्ट हम बालने कि करण्ट चल रहा है इस डारेक्शन में अब करण्ट चल रही है इस डारेक्शन में अब करण्ट चल रही है इस डारेक्शन में क्यों चल रही है करण्ट इसलिए चल रही है क्योंक कि करेंट जो है हाईयर पोटेंशल से लोगड़ पोटेंशल की तरफ चलती है त्युक्त ग के तो सब्सक्राइब तो इस टोगए ने ग्षिए और विआ रह frightened आए जो है उसका डिफ्रेंश कम कतना तो इसrum की तरह जा रहा है थिग के बीचि पार्ज़ मैं एलिमें तो जो potential difference है va minus vb ठीक है ये वाला potential जाला है ये वाला potential कम है जबी तो higher से लोगर की तरफ जा रहा है तो जाला potential minus गम potential बवर किसका होगा potential ही निकल कर आएगा जो की एक positive होगा क्यों मन Trung है ये 5 है ये 3 है तो क्या आएगा दो ही तो आएगा, दो क्या है, नेगेटिव तो नहीं है, पॉस्टिव ही है, तो इसलिए यहाँ पर क्या होगा, जो potential आएगा, वह भी माल लेते हैं, और कैसा आएगा, positive potential या फिर, आई-R, इस तरह से जो है से potential आएगा ठीक है दोस्तों आप देखो माले यहां पर जो है मैं एक बैठ कर दो अब यह क्या है यह higher potential है यह lower potential है इस point पर VA इस point पर VB तो VA minus VB is equal to इसको हम नाम देते हैं V इसको हम नाम देते हैं V higher potential से lower potential जा रहा है और current के direction इस तरफ ही है तो VA minus VB ठीक है जो potential आये को वो एक जा होगा positive निकल कर आएगा अगर हम इस direction में ले रहे हैं तो ये चीज हमरे पास इस तरह से निकल कर आएगे अगर हम इस direction को ले रहे हैं इस हिसाब से ले रही है ठीक है अब देखो अब यही वाला resistance है यहाँ पर यह point है A यह point है B अब क्या हो गया potential जो है current की direction हो गए reverse अब अगर current की direction हो गए reverse ठीक है तो मतलब कि यह lower potential पे है और यह higher potential पे है लेकिन हम जो है VA-VB VA-VB ही लिक रहे हैं अब भी ठीक है हम जो है calculation अब भी उसी तरह से ले रहे हैं इस तरह से लिए इसमें लिए अब देखो यह क्या है lower potential पर है यह higher potential पर है lower मतलब कि मान लेते हैं यह 3 पर है और यह 5 पर है तो 3-5 कतना होगे नेगेटिव 2 तो यहां पर जो resistance निकल जो पोटेंशल निकल कर आएगा वो नेगेटिव आई आ रहोगा अब देखो इसको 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 अब यहां पर यह वाला system होटे उठागर यहां पर रहा दिया अब करेंट की डारेक्शन कर दिया अब करेंट की डारेक्शन अगर हमने उल्टे कर दी तो यह क्या है होटे कम-पटेंशल पर है और यहा आउए य evidence स्फल पर रहे आप करेंट की डासन में उल्टी पहले जो हमको मिल रहा था क्तो यहां पर जो और क्तो छो यहां पर जो ए माइनस ब्ली निकले गा हो क्या हो जाए गां यश्त一次 5下去 तो यह चीज आपको इसमें ज्ञान में रखनी है क्या कि जो है करन्ट हाइर पोटेंशल से लोवर पोटेंशल की तरफ चलती है अगर हमने करने इधर और ये पॉजिटिव आ रहा है कि मतलव कि यह हायर पोटेंशल यह लूबर पोटेंशल इसी तरफ है तो यहां पर क्या आएगा जो पॉजिटिव लेकर चलेएंगे यहां पर अगर करने्टिर इदाघरेंगर पहले नेगीटिव आ रहा है मतलब कि यह प्र तो यह पर जो है पॉजिशल कि आएगा जो रिजल्टेंट पॉजिटिव लेकर हम चलेंगे ठीके दोस्तों यह चीज आपको समझने में समझने मतलगी ज़्यादा ज़रूरी दी जब सर्केट बनाकर सॉल्व करेंगे तो यह आपके लिए बहुत यूजफुल होगी तो दोस्तों इसमें जब भी हम किर्चॉफ वॉल्टेज रोल लाएंगे तो वहाँ पर हम ध्यान रखेंगे क्या the sum of potential difference ठीक है जो circuit का पूरे circuit का जो potential difference है ठीक है यह फिर जो summation of all voltage है वो बड़ावर कितना हो जाएगा 0 तो summation of all voltage in a loop किसी एक loop के अंदर जो summation है सभी voltage का वो किसके बड़ावर हो जाएगा 0 के बड़ावर हो जाएगा क्यों क्यों कि जितनी energy circuit देगा उतनी energy जो element है वो use कर लेंगे ठीक है तो जितनी energy circuit देगा अब इसमें circuit भी है और इसमें जो है element भी है ठीक है दोस्तों तो वो किसके बड़ावर हो जाएगा वो जीरो के बराबर हो जाएगा sum of all तो यहां पर जो है across all element भी लिखते हो बात वही है अब जो है इसी चीज़ को ना एक छोटा सा न्युमेरिकल ले के हम जो है solve करते हैं आपको इस रूल के बारे में पता चल जाएगा और एक न्युमेरिकल भी हम कर लेते हैं तो देखो यहां पर एक सर्केट है हमारे पास माले जे कुछ इस तरह से हैं कि अगा आप यह बीस ओम सकारे जाएंज और यहां पर वोल्टेज दस वोल्ट यहां पर भी सोर्स गया दस उड़े रखा है और हम को पताना है इसमें जो कर अजो हो रहा है उस तरडी के यहां से जो करण्ट आ रही है वो करण्ट के बाद क्या हो जाएगी तो इसमें माल लेते हैं आई वन इसमें माल लेते हैं आएटू तो आई वन और आई टू कहां से आ रही है इस ब्राव ए तो इस ब्रांच में जो करण्ट चा रहा है कि दिकर तो यह करण्ट इसमें से होाँ जाए अब देखो अब इसको हम loop rule क्यों बोलते हैं अब क्या करना है अब हमको जो है जब इसमें पहले तो देखो किते लूप बन रहे हैं पहला लूप तो यह है यह मन लेते हैं नाम कि एक लूप यह है एक लूप यह है अब हम निकालते हैं यह वाला लूप हम ले लेता है और करेंट के डेरेशन इंदर है लिए उसको अब यहां अब देखो आई वन यहां से चल रहा है अब ध्यान लखने वाली बात क्या है पहले हम जो है क्या करेंगे पहले हम किर्चौफ करण्ट रूल लगाएंगे क्या उसके तुरू हम जो है उसके बाद हम जो है outta रूल लगाते हैं और जो भी चीज़ंगों को निइस्टेंशक्राइन हो हम निकालना है इसम स्ट रूल यहां से यहां और यहां से आईटू जा रहा है तो आ कहां से रहा है इस ब्रांच से जो की आईवन प्लस आईटू के बराबर है तो यहां से फिर आएगा कितना आईवन इस junction से इस junction तक एक branch है तो इसमें I1 आएगा अब इस junction से इस junction तक इस direction में फिर दुबार से एक ही branch है ठीक है इस से element में जो current rule है उसमें element कुछ भी फरक नहीं डालेंगे तो I2 क्या रहेगी से यहां से I1 I2 आगर फिर दुबार से जो है इस branch में जा रही है ठीक है तो यह current rule हो गया आप देखो अब बाता देगा किर्चॉफ voltage rule sum of जो है voltage ठीक है across all elements in a one loop किसी एक लूप के अंदर कितना होगा जीरो होगा पहले यह loop ले लेते हैं बाद में यह loop ले लेते हैं अब आजाओ यह वाला I1 जब I1 ऐससे आ रहा है direction किस तरफ है यहां पर direction यह फिर यहां पर direction यह तो जब यहां पर आएका current तो direction किस तरह से है अब जब current यहां पर आ रहा है तो positive यह है सोरी जो है higher potential यह है lower potential यह है और current के direction क्या है कि इस तरह से opposite है यह मैं आपको पहले बता चुगा हूँ तो यहां पर क्या आएगा negative 10 ठीक है दोस्तों यह potential उसके बाद यहां से चलता हुआ तो यह यहां से और यहां तक यह ब्रांच क्या हुए खत्म हुए अब दूसरी ब्रांच स्टार्ट होगी यहां से और यहां तक स्टार्ट होगी वहां पर current केतना है i1 प्लस i2 multiply by resistance अब current की direction इदार है ठीक है तो higher potential से lower potential तक जा रहा है यह current i1 प्लस i2 multiply by गया resistance समर पास potential निकल कर आ जाए गया across this element तो क्या हो जाएगा i1 प्लस i2 multiply by 20 तो sum of potential difference across all elements in this loop is equal to zero तो यह इस लूप के लिए निगल गया अब इस दस को उठा कर आप जो है यहां पर जीरो से zero हटा तो यहां पर यह equation हमारे पास बन कर आ गई है अब यह वाला लूप ले ले लेते हैं इस वाले लूप में देखो अब इस point से लेकर इस point तक एक ही branch है current कितना है i2 current कितना है i2 i2 आया multiply by यह पहला वाला resistance तो पहला element multiply by 20 तो यह अब उसके बाद आए और यहां पर क्या हो गई branch खतम यहां से दूसरी branch क्योंकि यहां पर क्या है जंक्शन है अब इसमें कौन सा current दा रहा है i1 plus i2 multiply by 20 जो कि इसका potential difference के बारे में हमको बताएगा कितना i1 plus i2 multiply by 20 is equal to 0 for this loop ठीक है अब देखो यह वाला जो negative 10 है यह वाले negative 10 को उठा कर आप इधर रहा हो positive 10 हो गया अब i2 20 plus i1 20 plus i2 20 is equal to 10 ठीक है है और देखो 20 20 और 20 सम में है तो यह अटा दो सबसे i2 2 और i2 2 कितना हो गया 4 i2 4 i2 plus i1 और यह क्या है 2 है ठीक है is equal to 1 एक equation हमारे पास यह हो गई एक equation हमारे पास यह हो गई अब उनको जो है solve कर लेते हैं 2 i1 plus 2 i2 is equal to 1 2 i1 plus 4 i2 is equal to 1 गटा देते हैं यह हट गया यह हट गया तो 2 i2 2 i2 में से negative 4 i2 गया तो कितना पच्छा नेगेटिव 2 i2 is equal to 0 तो i2 कितना हो गया जीरो i2 हमको मिल गया 0 अगर i2 हमको 0 मिल गया तो इसमें i2 की value पुट कर दो i2 कितना हो गया यह पर 0 यहां पर i2 कितना हो गया 0 तो i1 बड़ाबर एक बड़े दो तो i1 बड़ाबर जो है 0.5 निकलकर हमारे पास आ जाएगा ठीक है दोस्तों तो जो किर्चौफ वॉल्टेज रूल है किर्चौफ वॉल्टेज रूल में आपको द्यान में रखना है समिशन ऑफ और पोटेंशल टिफ्रेंस ठीक है इन आ वन लूप फोर ओल एलिमेंट किसी एक लूप के अंदर जो उसके सभी एलिमेंट है ठीक है उनका जो पोटेंशल डिफ्रेंस है समिशन ऑफ और पोटेंशल डिफ्रेंस कितना होगा जीरों के बराबर होगा यह आपको सेकिंड में लगाना है लेकिन से पहले आपको फर्स्ट होगी तो यह कुछ किस तरह से हमको सॉल्व करने पड़ेंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए सभी स्टूट्स के साथ वीडियो देखने के लिए कन्यवाद अगर आप यह व मुलिक फिजिक्स और मैतमेटिक्स को यूट्यूब पर जाकर सब्सक्राइब करना नहीं भूलें